गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज अपने व्याकरण में टॉपिक समास करेंगे। समास क्या है? समास का अर्थ क्या है? कि आपस में संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक शब्दों का ऐसा मेल जो अधिक से अधिक अर्थ दे सके समास कहलाता है। अब इसमें है समस्त पद भी। जब समस्त शब्दों को, समूह को छोटा करके एक छोटा शब्द बना दिया जाता है तो बना हुआ नया शब्द समस्त पद कहलाता है। समस्त पद दो शब्दों से मिलकर बनता है, जिसमें पहला शब्द पूर्व पद कहलाता है और दूसरा शब्द उत्तर पद कहलाता है। समास के छह भेद होते हैं। पहला है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में सदा उत्तर पद मतलब बाद वाला पद प्रधान होता है। इसे समस्त पद करते समय विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है। इसके आधार पर तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। सबसे पहले है कर्म तत्पुरुष। कर्म तत्पुरुष का चिन्ह क्या होता है? को। कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह होता है को। समस्त पद बनाने पर इसका लोप हो जाता है। जैसे गगन चुम्बी, इसका विग्रह करेंगे तो क्या होगा? गगन को चूमने वाला, जेब कतरा, जेब को काटने वाला। आगे है करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष में से विभक्ति चिन्ह क्या होता है? से के द्वारा। इसका, इस पद में फिर इसका लोप हो जाता है। तुलसी के द्वारा कृत, तुलसी कृत आ गया। गुण से युक्त, गुण युक्त आ गया। संप्रदान तत्पुरुष। संप्रदान कारक के विभक्ति चिन्ह के लिए का इस प्रकार लोप हो जाता है। जैसे विद्या के लिए आलय, विद्यालय। विज्ञान के लिए शाला, विज्ञानशाला। अपादान तत्पुरुष। अपादान कारक के विभक्ति चिन्ह से अलगाव का लोप इस प्रकार होता है। नेत्र से नेत्रहीन, देश से निकाला, देश निकाला। संबंध तत्पुरुष। संबंध कारक के विभक्ति चिन्ह का, के, की का लोप होता है। राजा की पुत्री, राजपुत्री। घोड़ों की दौड़, घुड़दौड़। अधिकरण तत्पुरुष। अधिकरण कारक का विभक्ति चिन्ह में पर का लोप इस प्रकार होता है। घोड़े पर सवार, घुड़सवार। सभी में श्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ। आगे है द्विगु समास। द्विगु समास में क्या होता है? पहला पद संख्यावाचक होता है, जैसे चौराहा, चार, जैसे चार राहों का समूह, चौमासा चार महीनों का समूह, शताब्दी सौ युगों का समूह, षटकोण छह कोणों का समाहार। कि पहला पद इसमें संख्यावाचक। तीसरा समास है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में क्या है कि जब समस्त पद में पदों में विशेषण और विशेष्य संबंध हो तो उसे कर्मधारय समास कहते हैं। कर्मधारय समास में विग्रह करते समय के समान या है जो आता है, के समान जैसे चरण कमल शब्द है, चरण के समान कमल के समान चरण, के समान आ गया। नील गाय, नीली है जो गाय, है जो आ गया। घन श्याम, घन के समान श्याम, के समान आ गया। पीताम्बर, पीत है जो अंबर। नीलकंठ, नीला है जो कंठ। कर कमल, कमल रूपी कर। चंद्रमुख, चंद्रमा के समान मुख। आगे है तीसरे नंबर पे द्वंद्व समास। द्वंद्व समास में क्या होता है कि दोनों पद प्रधान होते हैं। इसमें विग्रह करते समय और अथवा च शब्दों का प्रयोग होता है। भाई और बहन, और आ गया भाई बहन। हानि या लाभ, कि इसमें जो शब्द आते हैं ना विपरीत अर्थ देने वाले विलोम शब्द ही आते हैं। जैसे भाई बहन आ गया, लाभ हानि आ गया, गुण दोष हो गया, माता पिता, अन्न और जल, ये विलोम शब्द ही आ रहे हैं इसमें। ये भी द्वंद्व समास की पहचान होती है। आगे है अव्ययीभाव समास। जब समस्त पद का पहला पद अवयव होता है तथा इसके जुड़ने से समस्त पद भी अवयव बन जाते हैं, इसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। जैसे यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, जन्म भर आजन्म, हाथ ही हाथ में हाथों हाथ, रात ही रात में रातों रात, जीवन भर आजीवन, आदर के साथ सादर, मति के अनुसार यथामति। इसमें पहला पद ना उपसर्ग ही होता है, जैसे आ, नीर, बे, यथा वाले भी, यथा का मतलब के अनुसार। फिर आगे है बहुब्रीहि समास। बहुब्रीहि समास में क्या है कि इसमें कोई पद प्रधान नहीं होता, कोई तीसरा ही पद प्रधान हो जाता है। जैसे दशानन, दस आनंद जिसके मतलब सिर या मुंह किसके होते हैं, एक के ही होते हैं। रावण। पीताम्बर, पीले हैं वस्त्र जिसके, किसके होते हैं पीले वस्त्र, कृष्ण के। लंबोदर, लंबा है उधर जिसका, किसका होता है, गणेश जी का। Thank you.